Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल के कुशल नेतृत्व में देश भर के राज्यों के लिए एक बार फिर से हरियाणा मिसाल बन गया है। दरअसल मुख्यमंत्री के दूरदर्शी नेतृत्व में हरियाणा सरकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के digital india अभियान को आगे बढ़ाते हुए गुरुवार को राज्य में विद्यार्थियों के लिए मुफ्त में टैबलेट स्कीम की शुरुआत की गई है। ये रिपोर्ट देखिए। देश भर के लिए एक मिसाल कायम करते हुए हरियाणा ने शिक्षा के क्षेत्र में क्रांति का आगाज कर दिया। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने Rohtak से ई अधिगम योजना का शुभारंभ करते हुए सरकारी स्कूल के विद्यार्थियों को टैबलेट वितरित कर इस क्रांति का आगाज किया। राज्य के 119 स्थानों में ये टैबलेट वितरण समारोह आयोजित हुआ। मुख्यमंत्री ने इस दौरान प्रदेश के सभी जिलों से वर्चुअल माध्यम से जुड़े और बच्चों, शिक्षकों और अभिभावकों से संवाद भी किया। इस ऐतिहासिक अवसर पर CM मनोहर लाल ने कहा, शिक्षा के क्षेत्र में सूचना की क्रांति की शुरुआत टैबलेट कार्यक्रम से हो रही है। यह क्रांति का युग है। हम बचपन में तख्ती पर लिखते थे क्योंकि वो हमारे लिए कंप्यूटर था। उस तख्ती की जगह अब टैबलेट ने ले ली है। अब बच्चे इस पर अभ्यास करेंगे। ई अधिगम योजना शिक्षा के क्षेत्र में मील का पत्थर साबित होगी।
आज के इस सिस्टम को जो आज शुरू करने जा रहे हैं, ये कार्य और कृति में नहीं आता है, बल्कि मैं कहूंगा इस युग की एक क्रांति है। ये क्रांति है, रेवोल्यूशन है। कोई एक समय था जब हम बचपन में पढ़ते थे, स्कूल में जाने के लिए पुस्तकों के साथ एक आइटम जो और जुड़ी होती थी उसका नाम था तख्ती। हमने तख्ती पर लिखा, उसको बार बार पोंछा, फिर उस पर लिखा, पोंछा, लिखा, वही हमारे लिए एक कंप्यूटर होता था। आज उस तख्ती की जगह इस कंप्यूटर ने, टेबलेट ने ले ली है। अब इस टेबलेट पर ही हम सब अभ्यास करेंगे, मिटाएंगे, अभ्यास करेंगे, मिटाएंगे, अभ्यास करेंगे। ये पुराने समय की तख्ती, आज का कंप्यूटर।
CM मनोहर लाल ने कहा कि महाभारत के युद्ध से जैसे गीता निकली, वैसे कोरोना के युद्ध से डिजिटलाइजेशन निकल कर आया है। कोरोना से स्वास्थ्य के बाद कुछ प्रभावित हुआ तो वो थी शिक्षा। उन्होंने कहा कि कोरोना ने स्वास्थ्य के बाद शिक्षा को सबसे ज्यादा प्रभावित किया।
डिजिटल जो एक फैक्टर है वो बढ़ना शुरू हुआ और प्रधानमंत्री जी ने इस डिजिटल युग को किस प्रकार से वर्णन किया। उन्होंने कहा कि हम खुशकिस्मत है कि ऐसे युग में हैं जहां प्रौद्योगिकी अर्थात टेक्नोलॉजी सरल और पहुंच के अंदर है। एक बार आप इसमें दिलचस्पी लें तो पूरी दुनिया के दरवाजे आपके लिए खुल जाएंगे। तो ये डिजिटलाइजेशन है, इसका भी मैं एक विशेष प्रकार से इसका विश्लेषण करता हूं। डिजिटल, जिसके अगर हिज्जे करें, उसको अलग अलग लेटर्स में लिखें, DIGITAL, digital. और इस डिजिटल का एक बार से DI इसको हटा करके शीर्ष पर रख दें ऊपर, और आखिर से जो L है इसको भी DI के साथ मिला दें, तो जो बाकी बचा वो क्या बचा? GITA। क्या बचा? क्या बचा? गीता। डिजिटल को DI इधर हटाएं, L इधर हटाएं, दोनों को मिला दें, दोनों मिलके बन गए DIL, यानी दिल। दिल में गीता, यही डिजिटल है। तो उस महाभारत में से वो गीता निकली, कोविड में से डिजिटल निकला, और डिजिटल और गीता मैंने बताया दिल के अंदर गीता, ये डिजिटल है।
मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा, शिक्षा के क्षेत्र में एक बहुत बड़ी क्रांति की शुरुआत हो रही है। आज तक सरकारी स्कूल के बच्चों के लिए देश के किसी और प्रदेश में इतना बड़ा अभियान नहीं चला। देश के किसी भी राज्य ने एक साथ 5 लाख बच्चों को टैबलेट वितरित नहीं किए। हरियाणा एक ऐसा पहला राज्य है जो 9वीं से 12वीं के बच्चों को टैबलेट दे रही है।
तो आज मैं ये कहूंगा कि ये जो टेबलेट का जो सरकारी स्कूलों को दिया गया है, इससे खास करके सरकारी स्कूल के बच्चों को मैं आगे की कल्पना करता हूं कि इतना बड़ा एक अवसर मिलेगा कि प्राइवेट स्कूलों से भी आगे बढ़ जाएंगे। आज प्राइवेट स्कूलों से आगे बढ़ने की क्षमता हमारे अंदर है, और ये जो टेबलेट का आज सारा विषय किया गया है, ये जैसे बताया कि हम हरियाणा के इस सिस्टम में बहुत आगे बढ़ गए हैं। अब ये देश के किसी और प्रदेश में इतना बड़ा अभियान कहीं नहीं लिया गया जितना एक साथ 5 लाख किसी एक स्टेट में और टेबलेट्स दिए गए हों।
मुख्यमंत्री ने कहा कि हरियाणा अपने बजट का सबसे ज्यादा हिस्सा शिक्षा के क्षेत्र पर खर्च करता है। उन्होंने कहा कि इस बार बजट में अकेले 20,000 करोड़ रुपए शिक्षा पर खर्च किए जा रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि शिक्षा क्षेत्र में आमूलचूल परिवर्तन किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि सरकार 2 टास्क फोर्स बनाने जा रही है।
जहां तक बजट की बात है, हमारे शिक्षा मंत्री जी ने बताया, हमारे महावीर सिंह जी ने बताया, आज हमारा सबसे ज्यादा बजट उस शिक्षा विभाग का है। हमारा बजट 1,70,000 करोड़ रुपए का है, लगभग शिक्षा का 20,000 करोड़ अकेले, 20,000 करोड़ रुपए अकेले शिक्षा पर हम खर्च कर रहे हैं।
और शिक्षा में प्राथमिक शिक्षा स्कूल, मिडिल शिक्षा, हायर यानी जो सेकेंडरी शिक्षा, हमने दो अब टास्क फोर्स बनाई है। कह दिया है बनाने के लिए तो जल्दी उसका फॉर्मेशन हो जाएगा। एक तो स्कूलों का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, उस इंफ्रास्ट्रक्चर में स्कूल की बिल्डिंग है, स्कूल की चार दीवारी है, स्कूल का सड़क है, वहां कोई सुंदरता है, स्वच्छता है, इसके लिए एक अलग से टास्क फोर्स रहेगी। पहले स्टेट लेवल पर बनेगी, फिर हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर बनेगी। जितने स्कूल हैं उन सब के रास्ते हैं, पानी है, शौचालय है, स्वच्छता है, ग्रीनरी है, चार दीवारी है, ये काम सबसे पहले कराए जाएंगे हर एक स्कूल का।
इसके साथ ही सीएम ने कहा कि नई शिक्षा नीति में तकनीक को अपनाकर शिक्षा देने की योजना को देश भर में लागू करने के लिए साल 2030 तक का लक्ष्य रखा गया, जबकि हम 2025 तक इसे लागू करने को लेकर संकल्पित हैं। इसके साथ ही सीएम ने कहा कि एमडीयू और कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी ने केजी से पीजी शुरू कर दिया है।
यानी एजुकेशन जो इंफॉर्मेशन IT की एजुकेशन है, ये तो और छोटे लेवल की प्राइमरी स्कूल के बाद मिडिल स्कूल में भी जाते ही उस शिक्षा को हम शुरू करेंगे। तो शिक्षा को शुरू करके और आगे किस प्रकार हम नई एजुकेशन पॉलिसी को लागू करने में हमने तय किया है कि देश भर में नई एजुकेशन पॉलिसी जो अब घोषित हुई है, देश ने तो टारगेट रखा है 2030 तक हम इसको लागू करेंगे पूरे तौर पर। हमने हरियाणा में तय किया है कि 2030 दूर है। हम अपनी नई जो एजुकेशन पॉलिसी है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, इसको 2025 तक ही लागू कर देंगे 3 साल के अंदर अंदर।
मुख्यमंत्री ने विद्यार्थियों से IT के क्षेत्र में कौशल हासिल करने का आह्वान भी किया। उन्होंने कहा कि छात्रों की IT skill को निखारने की व्यवस्था सरकार की ओर से की जाएगी। छात्रों को 3D printing, drone, AI, blockchain सहित अन्य तकनीकों का कौशल प्रशिक्षण दिया जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि फिजिक्स और गणित के विद्यार्थियों में अच्छी प्रतियोगिता हो, इसके लिए छात्रों के लिए विषयवार ओलंपियाड शुरू किया जाएगा। इसमें अच्छे अंक लाने वाले छात्रों को नासा और इसरो जैसी संस्थाओं में भेजा जाएगा। जिला और राज्य स्तर पर ओलंपियाड होंगे। इसमें शामिल विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति और पुरस्कार भी दिया जाएगा। मनोहर लाल ने कहा कि भारतीय सेना में 10% हरियाणा के युवा हैं, लेकिन सेना में हरियाणा के अफसरों की संख्या काफी कम है। अब हम इसमें आगे बढ़ रहे हैं और युवाओं को एनडीए लेवल की तैयारी करवाई जाएगी। एनडीए की कोचिंग के लिए विशेष प्रबंध किए जाएंगे। Janta TV के लिए Rohtak से संजय कुमार की रिपोर्ट।